हालो दोस्तो आप सबका फिर्षरी एक बार एक नए वीडियो में स्वागत है सो दोस्तो आज हम AG 100MG Dry Shurup के बारे में फुल जनकारी बताने वाले हैं तो दोस्तो इस AG 100MG Dry Shurup का बेन फिट क्या है और इस AG 100MG Dry Shurup का डोज क्या है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और इसे के साथ भेल की घंटी को impress कर लिजिए and वीडियो को like कर लिजिए क्योंकि हमेशे ही medical related वीडियो लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे तो चलिए वीडियो को फटाफट सुरू करते हैं हैलो दोस्तों मैं डॉक्टर अनुप कुमार और आप देख रहे हैं डॉक्टर मेट्चे नाले चैनल तो दोस्तों इस AG 100 mg dry syrup का निर्मार सीपला फार्मा कंप्री बनाती है लेकिन यह dry syrup बहुत बढ़िया और ब्रांड जानी मानी दोवा है और इस AG 100 mg dry syrup के मार के 45 रुपे 88 पैसा है किर्पया ध्यान दीजिए इसके प्राइस में उतार चड़ाव हो सकते हैं अब हम इस 100 mg dry syrup के composition पे नज़र डालते हैं तो दोस्तों इसका composition है AG 3 माइसीन 100 mg है चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इस AG 100 mg dry syrup के यूज और खायदे के बारे में तो दोस्तों इस AG 100 mg dry syrup के यूज अनेक परकार के bacteria से होने वाले बिमारी को ठीक करने के लिए इस 100 mg dry syrup के इस्तमाल किया जाता है और साथ में किसी बच्चे के गले में swelling आ जाए या उसे tonsillitis हो जाए या तो उसके tonsill में सूजन हो जाए जिसके बज़वसे बच्चे को खाने में या निगलने में परसानी हो तो इसको ठीक करने के लिए इस 100 mg dry syrup का यूज किया जाता है और साथ में किसी बच्चे को कोमन सर्दी जुकाम होती है जिसमें बच्चे को नाक बहती है खासी आती है और हलका फिवर आती है तो दोस्तो इसको ठीक करने के लिए इस 100 mg dry syrup का यूज किया जाता है और साथ में किसी बच्चे को कान में संक्रमण है जिसे कान में सुजन हो गया हो और उसके कान में दर्द की समस्या हो रही हो तो उसको ठीक करने के लिए इसका यूज किया जाता है अगर किसी बच्चे को नीमोनिय की समस्या है जिसे की बच्चे को फेफडा में सुजन हो जाती है और कौफ पूरे सीने में जपर लेता है तो उस समय इस एजित्रो माइसिन 100MG dry syrup का यूज किया जाता है और किसी बच्चे को किसी चोट के बज़ा से कहीं कटे फीटे के बज़ा से उसमें संक्रमाड हो गया हो या तो उसमें सुजन हो गया हो तो उसको ठीक करने के लिए इस dry syrup का यूज किया जाता है अगर किसी बच्चे को आख में किसी परकार के बैक्टरिया से सुजन हो गया है या आख लाल हो गई है तो उसको वीठी करने के लिए इसका यूज किया जाता है अगर किसी बच्चे को फीवर ज्यादा तो उसमें भी इसका यूज किया जाता है चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इस एजी 100 mg dry syrup के डोज के बारे में तो दोस्तों इस dry syrup को देने से पहले अपने डाक्टर से सला जरूर ले क्योंकि डाक्टर इस dry syrup को देने से पहले मरीज का age, body weight और क्या समस्या है तो दोस्तों यह सब देखने के बाद ही देते हैं लेकिन भाईयो हम इस एजी 100 mg dry syrup को देने का डोज बता देते हैं कि डाक्टर द्वारा कैसे दिया जाता है तो दोस्तों इस dry syrup को 0 year से लेकर 2 साल तक के बच्चे को 8 ml से लेकर 5 ml दिन में एक बार दिया जाता है और इस dry syrup को कम से कम 3-7 द तो दोस्तों हम सभी को पता है दौवा के फायदे के साथ साथ कुछ side effect भी होते हैं तो उसे हम जान लेते हैं वो कौन-कौन से होते हैं जैसे क्यूल्टी होना, मिचली आना, पेट में दर्ध होना और पेट जड़ना तो दोस्तों इस dry syrup का यही side effect हो सकते हैं अगर आपको इ तो दोस्तों यही था आज का topic जो कि मुख्यरूप से किसी छोटे बचे को आख, नाख, कान और गले में किसी परकार के infection हो तो उसको ठी करने के लिए इस 100 mg dry syrup का यूज किया जाता है आई-फोक दोस्तों तो आज के लितना ही तो दोस्तों आप लोगों ने AG 100 mg dry syrup के यूज और फाइदे के बारे में जाना तो दोस्तों आप लोगों को यह video कैसे लगी अगर आप दोगों को यह video अच्छी लगी तो लाइक किजिए और अपने दौस्तों के साथ share किजिए और ने है तो हमारे channel को subscribe किजिए अगर आपके मन में किसी परकार के question है ते नीचे comment करके बन्याबबबबबबबबबब